नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं बात करूँगा कुछ कंपनीज के बारे में। देखा जाए तो पूरा एक आ, सेक्टर के बारे में बात करूँगा और जिस सेक्टर में टोटली देखा जाए तो हर कंपनी गवर्नमेंट कंपनी है। तो मैं आज एक पीएससी सेक्टर के बारे में बात करूँगा जो लगातार लगातार आ, मतलब कंपनीज के ऊपर जो आज हालत खराब होते जा रहा है, इस तरीके से जो सीनरी आपको देखने को मिला है उसके पीछे एक कारण है, वो एक लॉजिक है। उस लॉजिक के बेसिस में स्टॉक के ऊपर इतना ज़्यादा प्रेशर है। वो लॉजिक क्या है, आज मैं नहीं, आज खुद एक रिपोर्ट के माध्यम से आपको दिखाऊँगा जो RBI ने खुद पब्लिश किया। तो RBI ने क्या बताया उसी के बारे में बात करूँगा, जो आपके लिए बहुत एक इन्फॉर्मेशन कलेक्ट भी होगा यहाँ पे, जहाँ से आपको पता चलेगा कि हाँ पीएससी कंपनीज के ऊपर निवेश करने से आपको कितना बड़ा खतरा आ सकते हैं एट फ्यूचर में। आपका इन्वेस्टमेंट, आपका जो इन्वेस्टमेंट अमाउंट है वो देखा जाए तो गायब भी हो सकते हैं। हाँ, उनमें से कुछ कंपनीज तो अच्छा है, बाकी कंपनीज खराब है। तो उस सेक्टर को आप चूज करेंगे, उस सेक्टर के स्टॉक को चूज करेंगे तो आपको एक बहुत बड़ा खतरा मोल लेना चाहिए। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो उससे पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा कंटिन्यूअसली वीडियो पाने के लिए, और टेलीग्राम को जरूर जुड़िएगा जहाँ पे आपको बहुत सारा अपडेट्स मिलता रहेंगे स्टॉक मार्केट के रिलेटेड। कोई भी मार्केट में न्यूज आया, कुछ भी आया, कोई भी स्टॉक के ऊपर सपोर्ट रेजिस्टेंस ब्रेक कर रहा है, वो भी आपको अपडेट मिलेगा सबसे पहले। तो जाकर नीचे लिंक दिया गया है, जाकर चेकआउट कर सकते हैं। तो चलो देख लेते हैं सबसे पहले कंपनी के डिटेल्स के बारे में। देखिए मैं एनएससी के वेबसाइट के ऊपर आ चुका हूँ। अगर आप इंडाइसेस वाइज फाइंड आउट करें तो देखिए यहाँ पे कुछ इंडाइसेस आपको दिखेगा, तो साथ ही साथ कुछ सेक्टर दिखेगा। तो इंडाइसेस जो सेक्टर वाइज इंडाइसेस है, जहाँ पे बैंक है, ऑटो है, फाइनेंस है, एफएमसीजी है, IT, media, metal, pharma, PSU bank, private bank and realty. तो इस कुछ सेक्टर है जिस सेक्टर वाइज आपको डिवाइड किया गया है। मगर आज जिसके बारे में बात करूंगा वो टोटली सेक्टर गवर्नमेंट का है, मतलब एक पीएसयू सेक्टर है। तो वो कौन सा है? वो है निफ्टी psu bank. तो निफ्टी psu bank आप सभी जानते हैं, psu bank का हालत तब अच्छा होता है जब ग्लोबली मार्केट में कुछ पॉजिटिविटी साइन आए, और इंडियन मार्केट के ऊपर अगर किसी भी कंपनी के ऊपर, बहुत बड़े कंपनी के ऊपर गड़बड़ी दिखे तो आप सोच लेना सबसे ज़्यादा पिटाई होगा psu bank के ऊपर, क्योंकि psu bank सबसे ज़्यादा लोन बांट देते हैं और इस लोन बांटने के बाद कंपनी का सबसे ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम्स होता है एनपीए। तो नॉन परफॉर्मिंग एसेट में कंपनी में बहुत ज़्यादा गड़बड़ी देखने को मिल जाता है। तो यही मेन आज का मुद्दा है कि psu bank में इस तरीके से क्यों होता है और psu bank में इस तरीके से रिपोर्ट RBI ने क्या पब्लिश पब्लिश किया। तो मैं अगर psu bank को दिखा दूं तो बहुत सारे psu bank दिखेगा, जैसे यूनियन UCO बैंक हो गया, union bank हो गया, इंडियन ओवरसीज बैंक हो गया, बैंक ऑफ इंडिया हो गया, सेंट्रल बैंक हो गया, साथ ही साथ देखा जाए तो महाराष्ट्र बैंक हो गया, पीस मतलब PSB bank हो गया, PNB हो गया, जिसका हालत तो सबसे खराब है। साथ ही साथ Indian bank, bank of Baroda, Canara bank and SBI. तो कुछ कंपनीज के डिटेल्स यहाँ पे दिया गया है, कुछ बैंक्स के बारे में यहाँ पे बातचीत किया गया है। तो मैं जरूर कहूँगा इसमें से कौन सा बैंक बेस्ट है, बाकी कौन सा बैंक के ऊपर वीकनेस है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले मैं न्यूज़ आपको दिखा देता हूँ। तो न्यूज़ के बारे में बात करूँ तो आप देखेंगे इस न्यूज़ को ध्यान से देखना, बिजनेस टुडे के ऊपर इस न्यूज़ को पब्लिश किया गया है। इस न्यूज़ मैं नहीं बता रहा हूँ, खुद इस न्यूज़ चैनल बता रहा है, साथ ही साथ गवर्नर खुद बता रहा है, मतलब गवर्नमेंट खुद बता रहा है कि उसका हालत क्या है। देखिए सबसे पहले मैं बता दूं, किसी भी कंपनीज के मतलब किसी भी बैंकिंग के एक पॉइंट ऑफ व्यू से, बैंक हो, फाइनेंशियल सेक्टर हो, उसकी एक पॉइंट हमेशा देखा जाता है, वो है एनपीए, मतलब नॉन परफॉर्मिंग एसेट। तो उसका मतलब ये क्या होते हैं, मान के चलिए उसका एसेट कितना है, एसेट मतलब वो जितना लोन बांटा वही उसके लिए एसेट है, क्योंकि लोन बांटने से उसको इंटरेस्ट मिलता है, तो वही बैंकिंग के लिए एसेट है। तो अगर एसेट ही मार्केट से उठा नहीं पाया तो वो बड़ा खतरा बनेगा। मान के चलिए आपका दो गाड़ियां हैं, मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, आपको दो गाड़ियों से ही बिजनेस चलते हैं। मान के चलिए एक गाड़ी का, अब गाड़ी आपका क्या है, आपका एसेट है। तो अगर मान के चलिए एक गाड़ी एक्सीडेंट कर लिया और एक गाड़ी में, माफ़ी चाहता हूँ, ऐसे मैं बोलना नहीं चाहता हूँ, मान के चलिए कोई भी गाड़ी आप, आपको चोरी हो गया, एक्सीडेंट हो गया, कुछ भी हो गया, तो उसके लिए ये गाड़ियों से जो रेवेन्यूज है वो तो आना बंद हो जाएगा। तो ये आपके लिए अभी खर्चा होगा, मतलब एक एक्सपेंस बन जाएगा, क्योंकि इसको ठीक भी कराना है, साथ ही साथ इससे कुछ रेवेन्यू भी नहीं आ रहा है, और मान के चलिए उसको बेचना पड़ेगा तो उससे कुछ अच्छा खासा पैसा भी नहीं मिलेगा, तो ये आपके लिए बन जाएगा एनपीए टाइप का। तो मैं बैंकिंग के रूल्स अलग है, तो मैं एक आपको समझाने के लिए इस तरीके से एग्जाम्पल दिया हूँ। माफ़ी चाहता हूँ, आपके गाड़ियाँ बोल दिया ये मतलब <laughs> मैं इसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। तो देखिए यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, बैंकिंग का जो एनपीए है हमेशा कहा जाता है कि पॉइंट एट जीरो के नीचे हो, पॉइंट एट जीरो, फिर से ध्यान से रखिएगा, पॉइंट एट जीरो परसेंट के नीचे हो तो अच्छा माना जाता है। अगर किसी भी प्राइवेट बैंक को उठा के देख लेना, जैसे एच डी एफ सी हो गया, आई सी आई सी आई, कोटक, और साथ ही साथ देखा जाए तो एक्सिस बैंक, ये सारे बैंक्स का एनपीए जो है बहुत कंट्रोल में है, वन परसेंट के नीचे है। तो यहाँ पे एक चीज देखना, यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, पीएसबी मतलब PSB receive over rupees four point one eight lakhs. PSB मतलब पब्लिक सेक्टर बैंक्स के बारे में बात किया जा रहा है। यहाँ पे देखिए रिकवर्ड ओवर 4.18 लाख करोड़, यहाँ पे देखिए रिलेटेड टू, यहाँ पे देख सकते हैं फ्रॉड के बारे में। मतलब देखिए ये ऑब्वियसली एक फ्रॉड है। मान के चलिए आपने बैंक से लोन लिया और आपने अपने बैंक को जाकर बोल दिया कि मैं मैं मेरा बिजनेस डूब गया, मैं पैसा दे नहीं पाऊंगा, तो ये तो एक टाइप का देखा जाए तो फ्रॉड है। तो देखिए आप कहेंगे सर मेरा बिजनेस डूब गया, ठीक है, वो बात अगर प्राइवेट बैंक को आप बता देते तो आपका हालत खराब हो जाता। PSU bank में बड़े बड़े कंपनी पैसा डुबा कर चला जाता है। आज देखिए किंगफिशर वो भी पैसा डुबा दिया, डीएचएफएल वो भी PNB का पैसा डुबा दिया। इस तरीके से बहुत एग्जाम्पल है। तो यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, आप ध्यान से देखिएगा इस फाइल को। यहाँ पे देख सकते हैं PSU banks receive over 4.8 lakh crore. तो 4.8 लाख करोड़ का टोटल रिसीव किया, मतलब फ्रॉड का जो पैसा है, मतलब जो, जो पैसा रिकवरी करना चाहिए था वो पैसा रिकवरी हुआ। तो कितना रिकवरी हुआ? 4.818 लाख। तो लाखों करोड़ का यहाँ पे लोन बांटा है सारे कंपनी मिलकर, सारे, सारे पीएस, पीएसबी बैंक मिलकर, तो सिर्फ साढ़े चार लाख, लाख करोड़ भी उठा नहीं पाया। तो ये एक बहुत बड़ा नेगेटिव पॉइंट है बैंकिंग सेक्टर के लिए। तो आप देख सकते हैं पब्लिक सेक्टर बैंक्स यहाँ पे देखिए recovered over eight four point one eight lakh crore in last three financial year. सिर्फ एक साल में नहीं, तीन साल में, लास्ट तीन साल में, मतलब 2020 है, 2021 है, 2022 है, 2023 है, तो अराउंड अराउंड 2021 से बोल सकते हैं 21 22 23, सॉरी माफी चाहता हूँ तेईस तो अभी चल रहा है, दो हज़ार, दो हज़ार से देख पकड़ लीजिए 2020, 2021, 2022, इस तीन साल में साढ़े चार लाख से भी कम पैसा उठा पाया है मार्केट से। तो ये बहुत बड़ा वीकनेस है psu bank का। तो psu bank, psu bank में इसी तरीके से कारण के वजह से स्टॉक के ऊपर एक भारी भरकम गिरावट देखने को मिलता है और बहुत बड़ा कर्जा भी देखने को मिलता है, क्योंकि वो देखिए उसके पास अगर पैसा होगा तो वो सेकंड टाइम किसी को तो लोन दे पाएंगे। अगर वो जिसको लोन दे रहा है वो पैसा डिफॉल्ट कर रहा है तो वो पैसा उसको वापस नहीं कर, मान के चलिए उन्होंने पांच लोगों को लोन दिया, उनमें से तीन लोग वापस किया पैसा और दो लोग पैसा नहीं दे पाया, तो ये दो लोगों का पैसा तो बैंक का गया, तो बैंक को फिर से पांच लोगों को लोन देना है तो फिर से उसको उधारी लेना पड़ेगा, तो गवर्नमेंट से फिर से वो पैसा ले लेते हैं और गवर्नमेंट psu bank है तो इसको अलॉटमेंट कर देते हैं, तो यही चलते रहते हैं। तो इसीलिए लगातार लगातार उसका एनपीए भी बढ़ जाते हैं और कर्जा भी बढ़ जाते हैं। तो मैं इसलिए बार बार बोलता हूँ आपको psu bank के ऊपर इंटरेस्ट है तो ऑब्वियसली आप सोच समझ के काम करिएगा, क्योंकि मुझे तो इस बैंक के ऊपर उतना भरोसा नहीं है। फिर भी आ, मैं जरूर कहूँगा मेरे पास SBI जैसे कंपनी का हिस्सेदारी है, मुझे SBI थोड़ा सा ठीक ठाक लगता है psu bank के सेक्टर के हिसाब से। तो psu bank में और बाकी कंपनीज के ऊपर उतना मुझे भरोसा नहीं है, चाहे कुछ भी हो, कितना भी रिटर्न दे दे एक साल में दो साल में, बाकी कंपनीज के ऊपर मैं भरोसा नहीं करता हूँ सिर्फ SBI को छोड़कर। तो ये न्यूज जो है ये अपडेट मैं आपको इसीलिए दिया क्योंकि आपको भी ये पैरामीटर्स पता चले कि गवर्नमेंट मतलब बैंक्स किस तरीके से हालत क्रिएट कर रहा है, किस तरीके से सिनेरियो क्रिएट कर रहा है। तो वो मान के चलिए 50 लाख करोड़ का टोटल लोन मार्केट में पड़े हुए हैं, उनमें से 4 लाख करोड़ का मार्केट में लोन उठा पाया है। तो एक बहुत बड़ा नेगेटिव पॉइंट्स है। तो जरूर कहूँगा जितना लोन उठा पाएंगे उतना ही बैंकिंग के लिए भी खास है, गवर्नमेंट के लिए भी खास है, क्योंकि ये सारे कंपनीज गवर्नमेंट का है। आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या बताया जाता है, government has taken comprehensive steps to, यहाँ पे देख सकते हैं टैकल डिफॉल्ट्स, मतलब जो लोन डिफॉल्ट किया है उसके ऊपर कुछ आ, मतलब रिकवरी के कुछ आरोप लेके आएंगे, कुछ प्रोसीड्योर लेके आएंगे, तो कब लेके आएंगे तो वो पता नहीं। तो गवर्नमेंट इस तरीके से बातें तो करते रहते हैं, छोटा मोटा तो करेक्शन होता है, छोटा मोटा तो काम होता है, बाकी सारे काम नहीं होता। तो मेरे कहने का मतलब है आप इस तरीके से psu bank को फाइंड आउट करिए। आपको अगर किसी भी कंपनी के ऊपर भरोसा है तो उसके ऊपर कुछ डिसीजन ले सकते हैं। फिर भी मैं कहूँगा मुझे इस तरीके से कंपनी के ऊपर उतना भरोसा नहीं मिलता है SBI को छोड़कर। बाकी आप एक बार रिसर्च जरूर करिएगा। तो रही बात SBI का, SBI के मैं एक पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको दिखा दूं। देखिए इसके शेयर होल्डिंग प्रमोटर के पास ही 57% का होल्डिंग है। उसके बाद देखिए आप देख सकते हैं म्यूचुअल फंड के पास भी 13%, एफ के पास 10%, पब्लिक के पास 7% और अदर्स के पास 12%। ओवरऑल बात करूँ हर किसी के पास इसका हिस्सेदारी आपको देखने को मिलेगा। तो ये, ये पॉइंट्स ऑफ व्यू से आपको दिखा दूँ तो कंपनी के ऊपर एक स्ट्रेंथ आपको हमेशा दिखेगा। तो रही बात कंपनीज के ऊपर म्यूचुअल फंड का जो हिस्सेदारी है, उस हिस्सेदारी में कंपनीज के ऊपर देखिए छोटा मोटा माल बेचा गया, उतना ज़्यादा लास्ट छः मंथ में उतना ज़्यादा माल नहीं बेचा गया। तो मैं जरूर कहूँगा SBI जैसे कंपनी के ऊपर फोकस रखिएगा। और रही बात इसका चार्ट पैटर्न के, तो यहाँ पे एक ट्रेन लाइन में ड्रॉ करके दिया। ऑब्वियसली मुझे लगता है इस ट्रेन को ब्रेक डाउन करेगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए पहले भी रिटेस्ट किया है 1 2 3 बार, तो यहाँ पे एक वॉल्यूम करके करने के बाद ऊपर साइड में नहीं जा पाया, तो इसके लिए नेगेटिव साइड है। तो मैं जरूर कहूँगा इसके नीचे अगर, इसके नीचे अगर ट्रेड करे तो एक नेगेटिव साइड का ट्रेंडिंग बनेगा, तो आप ट्रेड नेगेटिव साइड के ले सकते हैं। तो ऑब्वियसली आपके रिस्क के हिसाब से लीजिए। और नेक्स्ट जो लेवल रहेगा अराउंड अराउंड मेरे हिसाब से इस लेवल तक आ सकते हैं। देखिए उसके आसपास जाएगा तो ऐसे 100% नहीं कि मैं जो आपको पॉइंट बता रहा हूँ वही पॉइंट तक जाएगा, ऐसे बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि 200 डेज भी बहुत दूर है। तो मुझे लगता है 440 रुपीज़ के आसपास आ सकते हैं। तो बाकी एक बार रिसर्च करना, उसके बाद कुछ भी डिसीजन लेना। तो ये था आज का टॉपिक। तो इस टॉपिक से आपको क्या सीखने को मिला मुझे जरूर कमेंट करना, और इसी तरीके से वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए।